हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एट्थ क्लास की हिस्ट्री का third chapter ruling the countryside का टॉपिक Permanent Settlement डिस्कस करते हैं। आप सभी स्टूडेंट्स का इस होम क्लासेस की वीडियो लेक्चर सीरीज़ में बहुत बहुत स्वागत। हमने पिछली वीडियो में पढ़ा कि किस तरह से ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवानी के अख्तियार मिले। दीवानी यानी ज़मीन से टैक्स वसूल करने का हक। टॉपिक पे आने से पहले मैं इसकी बैकग्राउंड बताना चाहूँगा। शुरू में टैक्स वसूल करने के लिए जो सिस्टम था, अंग्रेज़ों ने वैसे ही चलने दिया। किसान ही ज़मीन का मालिक होता था, खेती करता था और पैदावार के कुछ हिस्सा अंग्रेज़ों को टैक्स में देता था। अब अंग्रेज़ों ने लगान बहुत बढ़ा दिया तो लोग किसानों को ये लगान चुकाने में मुश्किल आने लगी और जो किसान टैक्स नहीं चुका पाते थे, लगान नहीं चुका पाते थे, तो उनकी ज़मीन उनसे छीन ली जाती थी। इस तरह से किसानों की ज़मीन छिनती गई और वो अपनी ज़मीन से बेदखल होते गए। नतीजा ये हुआ कि ईस्ट इंडिया कंपनी के रेवेन्यू में भी कमी होती गई। ईस्ट इंडिया कंपनी को जब कम रेवेन्यू मिलने लगा तो उसने सोचा कि टैक्स को बढ़ाने के लिए, रेवेन्यू को बढ़ाने के लिए कोई और कदम उठाया जाए। तो उन्होंने ज़मीन को नीलाम करना शुरू किया, जिसकी बोली ज़्यादा होती थी ज़मीन उसे दे दी जाती थी पाँच साल के लिए। ये एक किस्म की ठेकेदारी ही थी। मान लीजिए एक ज़मीन के हिस्से से सौ रुपये की पैदावार होती है, एक शख्स सत्तर रुपये देता है और दूसरा साठ रुपये देता है, तो ज़मीन सत्तर रुपये टैक्स देने वाले को ही दे दी जाती थी पाँच साल के लिए। चूँकि पाँच साल का ही कंट्रैक्ट होता था, इसलिए कंट्रैक्टर लैंड में इन्वेस्टमेंट नहीं करते थे, क्योंकि उनको ये मालूम था कि पाँच साल के बाद ज़मीन उनके हाथ से चली जानी है। जब ज़मीन में इन्वेस्टमेंट ही नहीं होने लगी तो कंपनी को भी रेवेन्यू में कमी आने लगी। तो ईस्ट इंडिया कंपनी का ये नया मंसूबा भी नाकाम हुआ। तो उन्होंने रेवेन्यू पॉलिसी बदली और इंट्रोड्यूस किए तीन सिस्टम्स, Permanent Settlement, रायतवारी सिस्टम और महलवारी सिस्टम। हमारा आज का टॉपिक है Permanent Settlement. लॉर्ड कॉर्नवालिस ने इंट्रोड्यूस किया था 1793 में। नाम से ही जाहिर है Permanent Settlement, यानी परमानेंटली सेटल कर दिया था टैक्स को, हमेशा के लिए टैक्स फिक्स कर दिया था। जो अमाउंट जितनी ज़मीन से फिक्स किया था उतना ही देना पड़ता था, पैदावार कम हो या ज़्यादा उनको इससे कोई वास्ता नहीं था। इस बंदोबस्त के तहत राजाओं और तालुकदारों को ज़मीन के मालिकाना हक दिए गए थे, यानी वो ज़मीन के मालिक बन गए थे। उन्हें किसानों से लगान वसूलना और कंपनी को वो लगान चुकाना का ज़िम्मा सौंपा गया था। ज़मींदार जो रेंट कलेक्ट करते थे किसानों से, उसमें से दस बाई ग्यारह भाग अंग्रेज़ों को देते थे और एक बाई ग्यारह भाग खुद के लिए रखते थे। यानी अगर ग्यारह रुपीज़ टैक्स लेते तो उसमें से दस रुपीज़ ईस्ट इंडिया कंपनी को देते और एक खुद के लिए रख लेते थे।
इस सिस्टम में चैन इस तरह से बनती थी। ईस्ट इंडिया कंपनी ने ज़मीन राजाज और तालुकदार को दे दी, उनको मालिक बनाया। ये राजाज और तालुकदार ज़मींदार बन गए, वो खुद खेती नहीं करते थे। खेती करने के लिए वो पीजेंट यानी किसान को देते खेत, किसान खेती करता और किसान का कोई उस पर मालकाना हक नहीं था। किसान से वो रेंट वसूल करते थे, उसकी कमाई में से रेवेन्यू चुकाया जाता था और उस रेवेन्यू में से कुछ हिस्सा वो खुद के लिए रख लेते थे। Problems of the land settlement, इस सिस्टम में भी बहुत प्रॉब्लम्स थी। ज़मींदार found it difficult to pay high amount of revenue. लगान बहुत ज़्यादा था, इसलिए बहुत से किसान इतना लगान चुका नहीं पाते थे। Any zamindar who fail to pay the revenue lost his zamindari. अब जो ज़मींदार रेवेन्यू नहीं चुका पाता उसकी ज़मीन उससे ले ली जाती थी। It was oppressive for the cultivator. जो खेती करता था यानी किसान, उसके लिए भी ये ओप्रेसिव था, सारा बर्डन तो उसी पर था। Peasants had to pay high rent to zamindar. अब जो किसान खेती करता था उसे उस खेत से ज़मींदार को रेंट देना पड़ता था जो बहुत ज़्यादा था। Peasants had no security of land. Peasants को लैंड की सिक्योरिटी नहीं थी। अगर वो रेंट नहीं चुका पाते तो एक दो साल में ही उनसे ज़मींदार ज़मीन ले लेते। They often had to take loan from the money lender to pay rent. उनको अक्सर रेंट चुकाने के लिए पैसा उधार लेना पड़ता था और इसी तरह से उधार तले ही वो दबते जा रहे थे। तो ये आज का हाँ हमारा टॉपिक है। अगली वीडियोस में नेक्स्ट टॉपिक हम पढ़ेंगे।